हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप अच्छे होंगे। तो चलिए आज की EVS pedagogy की प्रैक्टिस को शुरू करते हैं। आज ये चौथी वीडियो है और इसके पहले तीन वीडियो आ चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। सभी प्रश्न महत्वपूर्ण हैं तो कृपया वीडियो में अंत तक बने रहिए। वीडियो देखने के बाद यदि आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। तो पहला प्रश्न दिया गया है, पर्यावरण अध्ययन में संकल्पनाओं और मुद्दों को विज्ञान और सामाजिक विज्ञान के विषय के रूप में नहीं रखा गया क्यों? पहला विकल्प है सीबीएसई के द्वारा पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यक्रम को इसी प्रकार से निर्धारित किया गया है। दूसरा है, इस आयु वर्ग के बच्चे अपने परिवेश को समग्र रूप में देखते हैं। तीसरा है, यह शिक्षण अधिगम की एक अच्छी युक्ति है। और चौथा है, यह पाठ्यक्रम के भार को कम करने के लिए है। तो एनसीएफ 2000 ने सिफारिश की थी कि पर्यावरण अध्ययन को विज्ञान और सामाजिक अध्ययन के लिए समर्पित दो अलग-अलग हिस्सों के बजाय पूरे प्राथमिक स्तर के लिए एक एकीकृत पाठ्यक्रम के रूप में पढ़ाया जाना चाहिए। ये एनसीएफ 2000 ने सिफारिश की थी। और पर्यावरण अध्ययन पृथ्वी और जीवित चीजों के संदर्भ में पर्यावरण का अध्ययन है। यह स्थानीय और व्यापक वातावरण के हमारे प्राकृतिक, मानवीय और सामाजिक सांस्कृतिक सांस्कृतिक आयामों की समझ का पता लगाने, जांच करने और वैज्ञानिक दृष्टिकोण से अधिक संबंधित है। तो इसीलिए दूसरा विकल्प सही होगा, क्योंकि बच्चे जो हैं अपने आसपास की दुनिया को समग्र रूप में देखते हैं, या, यानी कि अपने परिवेश को समग्र रूप में देखते हैं। दूसरा विकल्प इसमें सही है। इसीलिए पर्यावरण अध्ययन में संकल्पनाओं और मुद्दों को विज्ञान और सामाजिक विज्ञान विषय के रूप में नहीं रखा गया है। दूसरा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, निम्नलिखित में से कक्षा एक और दो के लिए पर्यावरण अध्ययन विषय के संदर्भ में सच है।
पहला विकल्प है पर्यावरण अध्ययन से संबंधित मुद्दों और संबंधों का संपादन भाषा के द्वारा होता है। दूसरा है पर्यावरण अध्ययन से संबंधित मुद्दों और संबंधों का संपादन भाषा और गणित के माध्यम से होता है। तीसरा है कक्षा एक और दो में पर्यावरण अध्ययन को एक नए विषय के रूप में प्रस्तुत किया गया है। और चौथा है कक्षा एक और दो में एक विषय के रूप में पर्यावरण अध्ययन समझने के लिए आसान नहीं है। तो कक्षा एक और दो के लिए पर्यावरण अध्ययन विषय के संदर्भ में सही है। पर्यावरण अध्ययन से संबंधित मुद्दों और संबंधों का संपादन भाषा और गणित के माध्यम से होता है। दूसरा विकल्प इसमें सही है। जैसा कि इसके पहले भी मैं कई वीडियो में बता चुकी हूँ कि पर्यावरण अध्ययन एक बहुआयामी विषय है जो विभिन्न शैक्षणिक क्षेत्रों के महत्वपूर्ण सिद्धांतों को शामिल करता है और यह एक व्यापक क्षेत्र है जो ईवीएस के बुनियादी सिद्धांतों के साथ साथ सामाजिक विज्ञान, भाषा, गणित आदि जैसे संबंध, संबंधित विषयों का अध्ययन कराता है। तो इसीलिए दूसरा विकल्प इसमें सही होगा। पर्यावरण अध्ययन से संबंधित मुद्दों और संबंधों का संपादन भाषा और गणित के माध्यम से होता है। अगला प्रश्न है, पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यक्रम में उपविषयों के स्थान पर थीम को प्रस्तावित किया गया है क्यों? पहला विकल्प है पर्यावरण अध्ययन में पाठों को कम करने के लिए। दूसरा है बच्चों के प्रवेश में वृद्धि वृद्धि करने के लिए। दूसरा है बच्चों के प्रवेशी बोध में वृद्धि करने के लिए। तीसरा है बच्चों के स्थानीय प्रवेश के मुद्दों से जुड़े हुए और अंतः संबंधित समझ के विकास के लिए। और चौथा है उपविषयों की तुलना में थीम आधारित पर्यावरण अध्ययन का संपादन आसान है। तो पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यक्रम में उपविषयों के स्थान पर थीम को प्रस्तावित किया गया है, क्योंकि बच्चों के स्थानीय प्रवेश के मुद्दों से जुड़े हुए और अंतः संबंधित समझ के विकास के लिए तीसरा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वर्तमान पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम के छह मुख्य थीमों में से एक नहीं है? पहला विकल्प है भोजन, दूसरा है आवास, तीसरा है हम चीज़ें कैसे बनाते हैं और चौथा है काम और खेल। ये प्रश्न जो है कई बार पूछा जा चुका है, तो आपको जो छह थीम हैं वो याद रखनी है। कौन कौन सी हैं छह थीम? परिवार और मित्र, जल, यात्रा, भोजन, आश्रय, हम जो चीज़ें बनाते हैं और करते हैं। तो भोजन, आवास और हम चीज़ें कैसे बनाते हैं, ये तो हो गई मुख्य थीमें, और उनमें से एक जो नहीं है वह है काम और खेल, क्योंकि यह उप थीम में आता है, उप विषय में आता है। परिवार और मित्र में चार उप विषय शामिल हैं। कौन कौन से हैं? संबंध, कार और खेल, जानवर और पौधे। तो इसमें जो मुख्य थीमों में काम और खेल नहीं आता है, ये उप थीम है, तो इसीलिए चौथा विकल्प इसमें सही हो जाएगा। छह थीम आपको याद रखनी है, भूलना नहीं है। एक बार और सुन लीजिए, परिवार और मित्र, दूसरा है जल, तीसरा है यात्रा, चौथा है भोजन, पांचवा है आश्रय और छठवां है हम जो चीज़ें बनाते हैं और करते हैं। तो ये छह मुख्य थीम हैं जो आपको याद रखनी है। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, निम्नलिखित में से कौन सा एक पर्यावरण अध्ययन के संबंध में सच नहीं है? पहला विकल्प है, पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति एकीकृत है। दूसरा है, पर्यावरण अध्ययन बाल केंद्रित अध्ययन है। तीसरा है, पर्यावरण अध्ययन बच्चों को अपने परिवेश को खोजने का अवसर देता है। और चौथा है, पर्यावरण अध्ययन वर्णनों और परिभाषाओं पर बल देता है। तो इसमें पर्यावरण अध्ययन के संदर्भ में जो सही नहीं है, यानी कि जो गलत है वह बताना है। तो पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति एकीकृत है, सही है। पर्यावरण अध्ययन बाल केंद्रित है, सही है। पर्यावरण अध्ययन बच्चों को अपने परिवेश को खोजने का अवसर देता है, सही है। लेकिन पर्यावरण अध्ययन वर्णनों और परिभाषाओं पर बल नहीं देता। चौथा विकल्प इसमें इस प्रश्न का उत्तर है, यही जो है पर्यावरण अध्ययन के संबंध में सही नहीं है। चौथा इसमें उत्तर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन में ज्ञान की रचना में बहुत ही महत्वपूर्ण है? पहला विकल्प है बच्चों की सक्रिय भागीदारी, दूसरा है बच्चों के ज्ञान को शिक्षकों के ज्ञान से जोड़ना, तीसरा है पर्यावरण अध्ययन को कक्षा की चार दीवारी से बाहर रखना और चौथा है बच्चों के स्थानीय ज्ञान को विद्यालय के ज्ञान से संबंधित करना। तो पर्यावरण अध्ययन में ज्ञान की रचना में जो महत्वपूर्ण है, बच्चों की सक्रिय भागीदारी, पर्यावरण अध्ययन को कक्षा की चार दीवारी से बाहर सीखना और चौथा है बच्चों के स्थानीय ज्ञान को विद्यालय के ज्ञान से संबंधित करना। ए सी डी इसमें सही है, यानी कि पहला विकल्प इसमें सही है। पर्यावरण अध्ययन में ज्ञान की रचना में जो दूसरा लिखा है कि बच्चों के ज्ञान को शिक्षकों के ज्ञान से जोड़ना, इसमें ज्ञान की रचना में ये महत्वपूर्ण नहीं है। ए सी डी इसमें सही है, पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, पर्यावरण अध्ययन में बच्चों को जोड़ने की सबसे प्रभावशाली युक्ति है। पहला विकल्प है किस्से कहानियाँ, दूसरा है पाठ्य पुस्तक का पठन, तीसरा है शिक्षक द्वारा व्याख्याएँ और चौथा है कक्षा निदर्शन। तो सबसे प्रभावशाली युक्ति क्या है ये पूछा गया है। किस्से और कहानियाँ, ये सबसे प्रभावशाली युक्ति है क्योंकि बच्चे जो हैं, जो कहानियाँ होती हैं उनसे बहुत प्रभावित होते हैं और बच्चों को जोड़ने की ये सबसे प्रभावशाली युक्ति है। इन सब में से विकल्पों के हिसाब से यदि आप देखते हैं तो पहला विकल्प इसमें सही है, किस्से कहानियाँ कथाएँ भी हो सकता है, तो पहला विकल्प इसमें सही है क्योंकि शिक्षक जो है किस्से और कहानियों के द्वारा उन चीज़ों को बयां करने में मदद करता है जिन्हें देखा जाना है और उसके नोट्स बनाना है। इस प्रक्रिया के माध्यम से अवलोकन और प्रयोग को प्राप्त करना संभव है और यह बच्चों यह बच्चों को विषयों की कल्पना करने में मदद करता है। जब किस्से और कहानियाँ बच्चों को सुनाया जाता है तो बच्चे कल्पना करते हैं कि ऐसा हो रहा होगा। अपनी काल काल्पनिक क्षमता उनमें विकसित होती है, यानी कि कल्पना करने में उन्हें मदद मिलती है किस्से और कहानियों से, इसीलिए पहला विकल्प सही हो जाएगा। और बच्चे रुचि लेते हैं किस्से और कहानियों में, उन्हें अच्छा लगता है, तो इसीलिए पहला विकल्प इसमें सही होगा। अगला प्रश्न है, पर्यावरण अध्ययन में बच्चों को पाठ्य पुस्तकों और शिक्षकों के अलावा अन्य स्रोतों की मदद लेने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, क्यों? पहला लिखा है, पर्यावरण अध्ययन सीखने के लिए पाठ्य पुस्तक और शिक्षक ही स्रोत नहीं है। दूसरे में लिखा है, यह पर्यावरण अध्ययन सीखने के लिए समुदायों और माता-पिताओं की उपस्थिति का विकास करेगा। तीसरा है, यह शिक्षकों को बच्चों की पृष्ठभूमि को जानने का अवसर देगा। और चौथा है, यह बच्चों के सौंदर्यगत और मनोक्रियात्मक कौशल का विकास करेगा। अब इसमें से बताने हैं कौन से विकल्प सही हैं। अब प्रश्न में पूछा गया है कि पर्यावरण अध्ययन में बच्चों को पाठ्य पुस्तकों और शिक्षकों के अलावा अन्य स्रोतों की मदद लेने के लिए प्रोत्साहित क्यों करना चाहिए, क्योंकि पर्यावरण अध्ययन सीखने के लिए पाठ्य पुस्तक और शिक्षक ही स्रोत नहीं है। तो एक तो ये भी सही है, यह पर्यावरण अध्ययन सीखने के लिए समुदायों और माता-पिताओं की उपस्थिति का विकास करेगा, ये भी सही है। यह शिक्षकों को बच्चों की पृष्ठभूमि जानने का अवसर देगा। ए बी सी इनमें सही है, यानी कि दूसरा विकल्प इसमें सही हो जाएगा। यह बच्चों के सौंदर्यगत और मनोक्रियात्मक कौशल का विकास करेगा, ये इसमें गलत है। तो ए बी सी इसमें सही है, यानी कि दूसरा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न है, एक शिक्षक हमेशा क्रियाकलापों को कराने के बाद प्रश्नों और चर्चाओं का संचालन करता है। क्रियाकलापों, प्रश्नों और चर्चाओं के संचालन करने का उद्देश्य है। पहला है बच्चों की प्रक्रिया कौशलों का आकलन, दूसरा है बच्चों को खोजने का अवसर देना, तीसरा है बच्चों को अपनी अभिव्यक्ति का अवसर देना और चौथा है बच्चों को में, बच्चों में उनकी सीखने की गति के आधार पर विभेद करना। तो शिक्षक क्या कर रहा है? क्रियाकलापों को कराने के बाद प्रश्नों और चर्चाओं का संचालन करता है तो उसका उद्देश्य है बच्चों की प्रक्रिया कौशलों का आकलन, बच्चों को खोजने का अवसर देना, बच्चों को अपनी अभिव्यक्ति का अवसर देना। ए बी सी इसमें सही है, लेकिन बच्चों में विभेद करना, ऐसा कोई विकल्प हो तो पहले ही काट देना, क्योंकि ना तो बच्चों में विभेद करना है, ना ही उनके समूह बनाना है कि ये होशियार बच्चों का समूह है, ये एक कम होशियार बच्चों का समूह है, ऐसा तो बिल्कुल ही करना ही नहीं है। ऐसे विकल्प हों तो आप उन्हें पहले ही काट दीजिएगा। तो ए बी सी इसमें सही हो जाएंगे, चौथा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न देखते हैं। एक शिक्षक खाना किस प्रकार खराब होता है पर एक प्रयोग करता है। शिक्षक बच्चों के समूह बनाकर उनको प्रयोग से संबंधित सामग्री देता है। शिक्षक बच्चों के समूह क्यों बनाता है? पहला है यह सहगामी अधिगम का समर्थन करता है। दूसरा है यह बच्चों की सामाजिक अंतःक्रिया में सुधार करता है। तीसरा है समूह अधिगम बिना बोझ के पर्यावरण अध्ययन के अधिगम का प्रभावशाली तरीका है। और चौथा है कक्षा में अनुशासन को बनाए रखने के लिए समूह में अधिगम एक महत्वपूर्ण युक्ति है। तो शिक्षक जो है खाना किस प्रकार खराब होता है पर एक प्रयोग करता है और बच्चों के समूह बनाकर प्रयोग से संबंधित सामग्री देता है। तो शिक्षक बच्चों के समूह क्यों बनाता है? क्योंकि यह सहपाठी अधिगम का समर्थन करता है, यह बच्चों की सामाजिक अंतःक्रिया में सुधार करता है। इस तरीके के समूह तो हम बना सकते हैं, लेकिन बच्चों को होशियार और कम होशियारों में बांटना इस तरीके के समूह नहीं बना सकते हैं। लेकिन यदि बच्चे कोई कार्य कर रहे हैं तो इस तरीके के समूह बना सकते हैं। ए और बी इसमें सही है, पहला विकल्प इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन में आकलन के लिए संकेतक नहीं होना चाहिए? पहला विकल्प है न्याय और समानता के प्रति सरोकार, दूसरा है सहभागिता, तीसरा है याद करना और चौथा है प्रश्न पूछना। तो पर्यावरण अध्ययन में आकलन के लिए संकेतक नहीं है पूछा गया है, याद करना आकलन के लिए संकेतक नहीं है, बाकी तीनों आकलन के संकेतक हैं। तो इसमें तीसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न दिया गया है, पर्यावरण अध्ययन में शिक्षक के द्वारा बच्चों को स्वयं अपने का आकलन के लिए अवसर देना चाहिए, स्व आकलन है। पहला विकल्प है सीसीई सीसीई यानी कि सतत और व्यापक मूल्यांकन। दूसरा है सीखने के समान आकलन, तीसरा है सीखने का आकलन और चौथा है सीखने के लिए आकलन। तो पर्यावरण अध्ययन में शिक्षक के द्वारा बच्चों को स्वयं का आकलन के लिए अवसर देना चाहिए। स्व आकलन जो है सीखने के समान आकलन है या सीखने के रूप में आकलन है, दूसरा विकल्प इसमें सही हो जाएगा। क्योंकि ईवीएस जो है इसका उद्देश्य एक छात्र और उसके परिवेश के बीच संबंध बनाना है। ईवीएस में मूल्यांकन इस बंधन के निर्माण में एक उपयुक्त सहायता के रूप में काम करना चाहिए, तो इसीलिए इसमें दूसरा विकल्प सही हो जाएगा। तो दूसरा विकल्प इसमें सही है। सीखने के समान आकलन क्या होता है? यह छात्रों को उनके स्वयं के अध्ययन पर प्रतिबंधित करने की अनुमति देता है और यह एक गतिविधि है जो छात्रों को उनके स्वयं के अध्ययन में सुधार करने के लिए मूल्यांकन का उपयोग करने में मदद करती है। अब इसके अलावा सीखने का आकलन क्या होता है, जो तीसरे विकल्प में लिखा है, और सीखने के लिए आकलन, तो इनके बारे में भी जानना आवश्यक है। तो सीखने का आकलन तब होता है जब शिक्षक विद्यार्थियों के लक्ष्य और मानकों के विरुद्ध उपलब्धि पर निर्णय लेने के लिए छात्र के अध्ययन के साक्ष्य का उपयोग करते हैं, तो वह कहलाता है सीखने का आकलन। सीखने के लिए आकलन क्या होता है? शिक्षार्थियों और उनके शिक्षकों द्वारा उपयोग के लिए सबूतों की तलाश और व्याख्या करने की प्रक्रिया है। यह तय करने के लिए कि शिक्षार्थी उनके अध्ययन में कहाँ हैं, उन्हें कहाँ जाना है और वहाँ पहुँचने के लिए वे कितने अच्छे हैं, यह कहलाता है सीखने के लिए आकलन। तो ये भी आपको याद रखना है। सीसीई ये क्या है? छात्रों के विद्यालय आधारित मूल्यांकन की एक प्रणाली है जो छात्र विकास के सभी पहलुओं को शामिल करता है, तो ये सीसीई कहलाता है। इसमें दूसरा विकल्प सही है। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है रेटिंग स्केल में कौन सी तकनीक का उपयोग होता है? पहला विकल्प है लिखित प्रश्न, दूसरा है अवलोकन, तीसरा है जांच सूची और चौथा है अधिविन्यास। तो रेटिंग स्केल में जांच सूची तकनीक का उपयोग होता है, तीसरा विकल्प इसमें सही है।
शिक्षक द्वारा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में विभिन्न आधुनिक तकनीकों या उपकरणों का प्रयोग किया जा रहा है, जैसे प्रश्नावली, व्यक्तित्व परीक्षण, उपलब्धि परीक्षण, जांच सूची, योग्यता परीक्षण, रेटिंग स्केल, गृह कार्य। ये सभी क्या हैं? ये शिक्षक द्वारा प्रयोग किए जाते हैं शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में। और ये मूल्यांकन उपलब्धियों और छात्र की सीखने की प्रगति के परिणामों को दर्शाते हैं। तो रेटिंग स्केल में जांच सूची का उपयोग किया जाता है, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण अध्ययन का उद्देश्य नहीं है? इसमें से जो पर्यावरण अध्ययन का उद्देश्य नहीं है वह बताना है। पहला विकल्प है बच्चों की जिज्ञासा और सृजनात्मकता का पोषण करना। दूसरा है परिवेशी मुद्दों पर जागरूकता का विकास करना। बच्चे को स्वयं अपने हाथ से कार्य करने और खोजने की क्रियाकलापों को जोड़ना। और चौथा है बच्चों को पाठ्य पुस्तक की परिभाषाएं प्रदान करने के लिए प्रोत्साहित करना। तो पर्यावरण अध्ययन का उद्देश्य नहीं है पूछा गया है। बच्चों की जिज्ञासा और सृजनात्मकता का पोषण ये पर्यावरण अध्ययन का उद्देश्य है। परिवेशी मुद्दों पर जागरूकता का विकास करना ये भी उद्देश्य है। बच्चे को स्वयं अपने हाथ से कार्य करने और खोजने की क्रियाकलापों से जोड़ना ये भी उद्देश्य है। लेकिन बच्चों को पाठ्य पुस्तक की परिभाषाएं प्रदान करने के लिए प्रोत्साहित करना ये पर्यावरण अध्ययन का उद्देश्य नहीं है। तो चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। आखिरी प्रश्न है ये आज का। पर्यावरण अध्ययन में चित्र पढ़ना एक महत्वपूर्ण क्रियाकलाप है। निम्नलिखित में से कौन सा संकेतक बच्चों में कौन सा संकेतक का बच्चों में आकलन चित्र पढ़ने के द्वारा हो सकता है? पहला है अवलोकन और अभिलेखन, दूसरा है अभिव्यक्ति, तीसरा है विश्लेषण और चौथा है परीक्षण। तो चित्र पढ़ना एक महत्वपूर्ण क्रियाकलाप है ईवीएस में और संकेतकों का बच्चों में आकलन चित्र पढ़ने के द्वारा हो सकता है। तो कौन सा संकेतक बच्चों में संकेतकों का बच्चों में आकलन चित्र पढ़ने के द्वारा हो सकता है? तो अवलोकन और अभिलेखन, अभिव्यक्ति, विश्लेषण, ये सभी जो हैं चित्र पढ़ने के द्वारा आकलन हो सकता है। ए बी सी इनमें सही होंगे, यानी कि दूसरा विकल्प इसमें सही होगा।
क्योंकि चित्र अध्ययन एक ऐसी गतिविधि है जिसमें बच्चों को एक चित्र दिया जाता है, जिससे, जिसका उन्हें अवलोकन करना होता है और मौखिक या लिखित रूप में अपना अवलोकन प्रस्तुत करना होता है। चित्र अध्ययन एक महत्वपूर्ण गतिविधि है जिसमें शिक्षार्थियों के कई संकेतक शामिल होते हैं। इसके अलावा भी और संकेतक हैं, कौन-कौन से हैं? अवलोकन और अवलेखन तो इसमें लिखा ही है, अभिव्यक्ति, अभिव्यंजना, महत्वपूर्ण सोच, प्रत्योक्षकरण, ये सभी चित्र पढ़ने के संकेतक हैं। तो आपको ये भी याद रखना है, प्रयोग करना इसमें शामिल नहीं होता है, ए बी सी इनमें सही है। तो आज की वीडियो में पंद्रह प्रश्न लिए थे, पंद्रह प्रश्न आपके पेडागॉजी से पूछे जाते हैं और पंद्रह आपके एनसीईआरटी और जो सिलेबस दिया गया है ईवीएस का उससे पूछे जाते हैं। तो एनसीईआरटी को मैं HANDWRITTEN NOTES से पढ़ा ही रही हूँ और ईवीएस की क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी करवा रही हूँ पेडागॉजी के, और पीवाईक्यू मैंने सारे करा ही दिए हैं। सो यदि आपने वीडियो नहीं देखे हैं तो देख लीजिए, क्योंकि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और किसी भी प्रश्न में आपको डाउट हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।